Welcome back to our channel. आज का हमारा टॉपिक रहेगा टेस्टिंग एंड यहाँ पे हम जितनी भी टाइप्स ऑफ टेस्टिंग हमारे सिलेबस में गिवन है वो सब डिस्कस करेंगे एंड कुछ एक्स्ट्रा टेस्टिंग भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे देखो जो हमारा बैच स्टार्ट हो रखा है वो है यहाँ पे HTET के लिए हम यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ ही में जो HPSC assistant professor computer science का एग्जाम होने वाला है उसके लिए and UKPSC polytechnic lecturer computer science के लिए जो एग्जाम होने वाला है वो। तो ये तीन यहाँ पे एग्जाम है और इनमें जो Computer Science का सिलेबस गिवन है उसमें मेंशन है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, ठीक है। अब सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में जो वहाँ पे एक टॉपिक है टेस्टिंग, तो तीनों के लिए ये क्लास क्या रहेगी, हेल्पफुल रहेगी, तीनों के लिए ही ये क्लास क्या रहेगी, इंपॉर्टेंट रहेगी। तो आप यहाँ पे चाहे HTET की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर HPSC की कर रहे हो या फिर UKPSC की कर रहे हो, अगर टेस्टिंग वहाँ पे गिवन है, ठीक है, वहाँ पे टेस्टिंग गिवन ही है तो आपको ये क्लास देखनी है। यहाँ पे टेस्टिंग के बारे में हम सारी बातें करेंगे, कौन सी टेस्टिंग होती है, black box, white box, grey box के बीच में क्या डिफरेंस है और Alpha Beta कौन सी होती है, तो ये सारी टेस्टिंग हम यहाँ पे देखेंगे। साथ ही में bug, error, fault, failure, defect, इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो ये सारी बातें हम आज ही की क्लास में कवर करेंगे। क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर देना एंड वीडियो को जरूर Like शेयर कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेस्टिंग, टेस्टिंग क्या काम करती है, टेस्टिंग क्या होती है, सबसे पहले हम डेफिनेशन से बात कर लेते हैं। तो डेफिनेशन की हम यहाँ पे अगर बात करें तो भाई जब हम SDLC phases की बात कर रहे थे, जहाँ पे हम क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर अपना डेवलप करते हैं, तो उसी में एक फेज आता है टेस्टिंग एंड डीबगिंग का। टेस्टिंग क्या होती है? टेस्टिंग यहाँ पे एक प्रोसेस है या फिर एक टेक्निक होती है जिससे कि हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कोई एरर है या नहीं। एंड एक बात और यहाँ पे नोट करना कि जो टेस्टिंग है जरूरी नहीं है कि वो सभी एरर शो करे, ऐसा नहीं होता कि टेस्टिंग हर टाइप का एरर शो कर देगी, लेकिन मोस्टली टेस्टिंग से हम एरर और डिफेक्ट का पता कर सकते हैं। अब टेस्टिंग सिर्फ हमें ये बताती है कि एरर है या नहीं, क्या एरर है वो हमें बताती है, उसको ये करेक्ट नहीं करती, सिर्फ ये टेस्टिंग है। जो एरर आए हैं उनको रेक्टिफाई करने की जो प्रोसेस होती है उसे डीबगिंग कहते हैं। तो यहाँ पे टेस्टिंग क्या होती है वो हमें पता चला। उसके बाद यहाँ पे देखो नेक्स्ट, एट्रीब्यूट्स ऑफ सॉफ्टवेयर, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं सॉफ्टवेयर के, reliability, scalability, portability, reusability and usability. ये हमारे क्या है, 1 2 3 4 5 यहाँ पे क्या गिवन है, एक एफिशिएंसी भी होता है, 6 एट्रीब्यूट्स होते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर के। ये एट्रीब्यूट्स क्या होने चाहिए, फुलफिल होने चाहिए एंड इसी एट्रीब्यूट्स को फुलफिल करने के लिए एक तरह से हम क्या कहते हैं कि टेस्टिंग यहाँ पे करते हैं कि भाई टेस्टिंग करने के बाद हमारे ये एट्रीब्यूट्स क्या होने चाहिए, फुलफिल होने चाहिए। अब नेक्स्ट क्या है, software testing में bug, defect, error, fault, failure, 1 2 3 4 5, ये 5 टर्म्स होती है। इनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि क्या होता है। सबसे पहले टर्म है यहाँ पे बग। बग क्या होता है? बग का मतलब है कि जो हम, बग क्या है आपका, refers to the defect which means that software product और the application is not working as per the adhered requirement set. एक बग का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा प्रोग्राम है, जो हमारा प्रोडक्ट है, वो क्या नहीं कर रहा, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहा। बग क्या है, एक डिफेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। बग क्या है, एक डिफेक्ट है कि हमारा सॉफ्टवेयर काम नहीं कर रहा। एंड ये जो बग होता है वो किससे आता है, तो लॉजिकल एरर की वजह से आ सकता है, ठीक है। मान लो कोई लॉजिकल एरर है एंड लॉजिकल एरर की वजह से क्या होगा, हमारा ये बग आता है, तो ये बग हुआ। सेकंड है यहाँ पे डिफेक्ट। डिफेक्ट क्या हुआ, डिफेक्ट का मतलब होता है कि सॉफ्टवेयर तो काम कर रहा है, ठीक है, एक बार समझो कि सॉफ्टवेयर काम कर रहा है, लेकिन जो रिजल्ट हमें चाहिए वो, वो रिजल्ट नहीं दे रहा। समझ में आई बात कि सॉफ्टवेयर तो काम कर रहा है, एप्लीकेशन काम कर रही है, लेकिन वो रिजल्ट गलत दे रहा है, कुछ और रिजल्ट वो दे रहा है, हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो रिजल्ट नहीं दे रहा, तो इसका मतलब उसके अंदर कोई ना कोई डिफेक्ट आ गया है। नेक्स्ट क्या है, एरर। एरर क्या होता है, एरर क्या है कि एरर का मतलब क्या है कि जो डेवलपर है उसने को अपना प्रोग्राम बनाया, डेवलपर ने प्रोग्राम बना दिया और वो काम भी कर रहा है, लेकिन डेवलपर को ही समझ में नहीं आ रहा कि उसने गलत समझा, या फिर हम ये कह सकते हैं तो उसने गलत लॉजिक लगा के क्या कर दिया, प्रोग्राम बना दिया। अब मतलब हमारा प्रोग्राम हमारे पास है लेकिन वो गलत है, एक तरह से कस्टमर के अकॉर्डिंग, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो सही नहीं है। तो मतलब जो कोड वहां पे प्रिपेयर हुआ है वो क्या है, बगी कोड हम उसको कह सकते हैं। तो ये क्या होता है, एरर होता है कि डेवलपर को क्या नहीं समझ में आई, ठीक से रिक्वायरमेंट समझ में नहीं आई।
इस वजह से या तो उसने कोई गलत लॉजिक लगा दिया, कोई गलत सिंटैक्स या कोई गलत लूप वहां पे यूज कर लिया है, तो इसकी वजह से क्या आता है, एरर आता है। अगर आपके प्रोग्राम में एरर है, उसको ठीक से नहीं किया गया, देखा नहीं गया है, तो फॉल्ट आ सकता है। फॉल्ट जनरली किस वजह से आता है, तो फॉल्ट यहाँ पे देखो लैक ऑफ रिसोर्सेज की वजह से आ रहा है, या फिर प्रॉपरली स्टेप्स फॉलो नहीं किए गए उसकी वजह से प्रोग्राम में आपके एप्लीकेशन में क्या आया है, फॉल्ट आ गया है। जनरली हम मानते हैं कि फॉल्ट आया है कि डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे जो डॉक्यू वो सही से नहीं हुए हैं, ठीक है, इनवैलिड डॉक्यूमेंटेड स्टेप्स की वजह से फॉल्ट आया है। और ये क्या देगा, एक वार्निंग देता है प्रोग्राम में। वैसे तो सेम सेम सी डेफिनेशन है, लेकिन एक बार यहाँ पे थोड़ा जो माइनर माइनर सा यहाँ पे क्या है डिफरेंस है वो हमें देखना है। तो क्या हो गया, फॉल्ट हो गया। अगर फॉल्ट ठीक नहीं किया जाए तो क्या होगा, फेलियर होगा। फेलियर का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपका सारा डेटा इंफॉर्मेशन यहाँ पे क्या हो गई है, लॉस हो गई है, मतलब आपकी एप्लीकेशन का यहाँ पे क्या हो रही है, फेल हो गई है। अब यहाँ पे काफी सारे उसके अंदर डिफेक्ट्स आ गए हैं जिसकी वजह से सॉफ्टवेयर फेलियर हुआ है। अब ये सॉफ्टवेयर जो फेलियर है ना, ये कौन डिटेक्ट करेगा, किस साइड होता है, तो ये यूजर की साइड में डिटेक्ट होता है, ठीक है, क्योंकि वही क्या करता है, कोई ना कोई सॉफ्टवेयर में उसे इशू वहां पे दिखाई देता है। तो इतना हुआ। अब यहाँ देखिए एरर या मिस्टेक, ये क्या बना देते हैं, कोई ना कोई डिफेक्ट बना देते हैं, कोई बग बना देते हैं। एंड डिफेक्ट बग ये क्या रिजल्ट में आएंगे, इनकी वजह से फेलियर होता है, ठीक है, इतना हमें समझ में आ गया। अब यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट हम चलिए बात कर लेते हैं किसकी, टाइप्स ऑफ टेस्टिंग की। टाइप्स ऑफ टेस्टिंग, ये देखो, ये एक डायग्राम में सारी टेस्टिंग यहाँ पे डिस्क्राइब की गई है, मेंशन की गई है कि software testing यहाँ पे टू टाइप्स की होती है, manual testing and automation testing. Manual testing क्या होती है, manual testing होती है जो टेस्टर मैनुअली करता है, इसमें उसे प्रोग्रामिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, वो मैनुअली करेगा, टेस्ट केसेस यहाँ पे डेवलप करेगा, मैनुअली वहां पे आउटपुट दिखाएगा। ऑटोमेशन टेस्टिंग क्या होती है, ऑटोमेशन टेस्टिंग में टेस्टर का बहुत कम ही रोल होता है। यहाँ पे क्या यूज होते हैं, कुछ कई टूल्स यूज होते हैं टेस्टिंग के लिए, तो ये होती है automation testing. Manual testing three types की होती है। फर्स्ट है white box, black box and grey box testing. अब तीनों में डिफरेंस देख लेते हैं, जनरली हमारे एग्जाम में इन्हीं का क्वेश्चन आता है। तो white box, black box and grey box. अब Black box क्या होता है, देखो ये क्या है, एक ये हमारे अब सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन। Black box में हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पे चेक करते हैं कि जब हम कुछ इनपुट दे तो क्या हमारी आउटपुट आई, मतलब इनपुट से क्या आउटपुट मिली, क्या इनपुट दी, क्या आउटपुट मिली, ये क्या होती है, Black box testing होती है। क्या मिली मतलब व्हाट का यहाँ पे हम क्वेश्चन करते हैं। कैसे मिली, अंदर क्या वर्किंग हो रही थी, वो यहाँ पे कुछ नहीं पता चलता। Black box के अंदर सब एक Black box की तरह होता है। यहाँ पे अंदर क्या हो रहा है उससे यहाँ पे किसी को कुछ नहीं पता चल रहा है, ठीक है, टेस्टर को कुछ नहीं पता, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। क्या करना है, सिर्फ इनपुट देनी है और क्या आउटपुट आई वो हमें यहाँ पे देखनी है। ये होती है Black box testing. सेकंड है white box testing. White box testing में जो अंदर की फंक्शनैलिटी है उसको भी चेक किया जाता है कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, हाउ की हम यहाँ पे बात करते हैं, फंक्शनैलिटी की यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है, वो होती है white box testing. White box testing को गिलास टेस्टिंग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गिलास टेस्टिंग भी कहा जाता है। ग्रे बॉक्स और ट्रांसपेरेंट टेस्टिंग भी कहा जाता है, ठीक है, White box को ही ट्रांसपेरेंट टेस्टिंग भी कहा जाता है। ग्रे बॉक्स क्या होती है? Grey box testing white box and black box का कॉम्बिनेशन होती है, मतलब इसके अंदर White box के फीचर्स भी रहेंगे और Black box के फीचर्स भी रहेंगे। इसका मतलब ग्रे बॉक्स में what and how दोनों की बात होगी, ठीक है। बात हो गई white box and black box testing की, पता चल गया हमें कि दोनों में क्या डिफरेंस है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अब किसकी हम, types of black box testing. Black box testing के यहाँ पे टू टाइप्स होते हैं। फर्स्ट है functional testing एंड सेकंड है non functional testing. जैसा कि हमें नाम से पता चल रहा है, functional testing में उस सॉफ्टवेयर के फंक्शंस चेक किए जाएंगे कि वो सही से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और non functional testing में जो functional testing में जो चेक नहीं हुआ वो नॉन फंक्शनल में चेक किया जाएगा। नॉन फंक्शनल की यहाँ पे बात होगी एंड जितनी इंपॉर्टेंट functional testing है उतनी ही इंपॉर्टेंट non functional testing भी रहेगी। functional testing के तीन टाइप होते हैं। फर्स्ट होती है unit testing, सेकंड होती है integration testing एंड थर्ड होती है system testing. Non functional के भी हम यहाँ पे तीन टाइप देखते हैं। फर्स्ट है परफॉर्मेंस टेस्टिंग, सेकंड है यूजेबिलिटी टेस्टिंग एंड थर्ड है कंपेटेबिलिटी टेस्टिंग। अब इनके बारे में वन बाय वन हम यहाँ पे देखेंगे।
क्लास अच्छी लगे तो जरूर लाइक करना। अब यहाँ देखो, functional testing में जो सबसे पहले आता है वो है unit testing, और जो सबसे पहली टेस्टिंग होती है वो भी होती है unit testing. Unit testing में क्या होता है, जैसे कि यूनिट से पता चल रहा है कि यहाँ पे हर एक मॉड्यूल को अलग से क्या किया जाता है, टेस्ट किया जाता है। अगर टेन मॉड्यूल्स है तो हर टेन उन टेन मॉड्यूल्स को क्या किया जाएगा, टेस्ट किया जाएगा कि वो ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। मतलब उनको इंडिविजुअली उनकी यहाँ पे क्या होगी, टेस्टिंग होगी। ठीक है, फर्स्ट स्टेप होता है इंडिविजुअली सभी मॉड्यूल्स को टेस्ट करना, एंड वो क्या है, unit testing है। सेकंड आती है integration testing. अब हमने यहाँ पे इंडिविजुअली टेस्ट कर लिया है। सेकंड स्टेप रहेगा कि इनको क्या करना है, मर्ज करना है, इंटीग्रेट करना है। तो integration testing होती है कि जब हम मॉड्यूल्स को कंबाइन करते हैं तब वो सही से काम कर रहे हैं या नहीं, ये देखना। integration testing मतलब कि इंडिविजुअल जो मॉड्यूल्स है जब उनको मर्ज किया गया, कंबाइन किया गया, तब वो ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं, वो integration testing में चेक किया जाता है। अब यहाँ पे देखो integration testing के भी यहाँ पे कुछ टाइप्स होते हैं। ठीक है, integration testing में दो टाइप होते हैं। फर्स्ट होती है इंक्रीमेंटल टेस्टिंग एंड सेकंड होती है non incremental testing. Incremental testing में क्या होता है कि जब हम मॉड्यूल्स को कंबाइन करते हैं ना तो उनमें इंक्रीमेंट करते जाते हैं, मतलब कि ठीक है इंक्रीमेंट किया है और यहाँ पे नॉन इंक्रीमेंटल करते हैं। इनके बारे में हम बाद में भी डिस्कस करेंगे। इंक्रीमेंटल टेस्टिंग में यहाँ पे टू टाइप्स आ रही है, फर्स्ट है टॉप डाउन एंड सेकंड है बॉटम अप। टॉप डाउन का मतलब क्या हुआ कि हम एकदम टॉप से स्टार्ट करेंगे, देन मॉड्यूल्स को यहाँ पे क्या करते जाते हैं, कंबाइन करते जाते हैं और फिर उनकी टेस्टिंग होती जाती है। बॉटम अप में क्या होता है कि हम नीचे से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और फिर देखेंगे कि वो मॉड्यूल सही से काम कर रहे हैं या नहीं। ये होती है bottom up approach. Top, top down में क्या होती है, हम रूट से स्टार्ट करते हैं एकदम एंड बॉटम अप में हम लास्ट से स्टार्ट कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट हमारा होता है सिस्टम टेस्टिंग। ठीक है, इंटीग्रेशन टेस्ट हो गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्या रहेगा, सिस्टम टेस्टिंग, मतलब यहाँ पूरे कंप्लीटली पूरे जो सिस्टम है उसकी यहाँ पे क्या की जाएगी, टेस्टिंग की जाएगी। वैसे ये लास्ट यहाँ पे फेज माना जाता है सिस्टम टेस्टिंग का, लेकिन फिर भी इसके बाद एक टेस्टिंग और होती है, वो होती है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। ठीक है, कौन सी टेस्टिंग होती है, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग, इसको भी हम देखेंगे। सिस्टम टेस्टिंग के बाद होती है हमारी एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। एक्सेप्टेंस टेस्टिंग के भी यहाँ पे तीन टाइप होते हैं। फर्स्ट होता है यूजर एक्सेप्टेंस, सेकंड होता है Alpha एंड थर्ड होती है यहाँ पे Beta Testing.
तो ये होती है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। फिर non functional testing आ जाती है। non functional testing में जो फर्स्ट है वो है परफॉर्मेंस टेस्टिंग। यहाँ पे हमारे सॉफ्टवेयर की क्या चेक, चेक की जाएगी, परफॉर्मेंस चेक की जाएगी कि वो कैसा काम कर रहा है, क्या स्पीड है, कैसे क्या वो वहाँ पे हैंडल कर रहा है, जितना भी हमने उसमें फंक्शंस दिए हैं उनको। यूजे फिर यहाँ पे यूजेबिलिटी सेकंड है एंड थर्ड है कंपेटेबिलिटी। परफॉर्मेंस टेस्टिंग में क्या है, चार टाइप्स हैं यहाँ पे, load testing, stress testing, scalability testing और stability testing. Load testing, load testing में क्या होता है कि हम हमारे सॉफ्टवेयर में कुछ एक्स्ट्रा उसको क्या देंगे, उसको एक्स्ट्रा लोड देंगे, जितनी उसकी लिमिट है उससे ज़्यादा उसको हम क्या करेंगे, इनपुट देंगे या फिर कुछ और एक्स्ट्रा वहाँ पे क्या करेंगे उसमें देंगे, जितनी उसकी लिमिट सेट की गई है उससे एक्स्ट्रा उसको क्या देना है, लोड देना है। एंड then check करेंगे कि उसका क्या बिहेवियर रहेगा, वो होती है लोड टेस्टिंग। फिर यहाँ पे सेकंड रहेगी स्ट्रेस टेस्टिंग, ठीक है। इसके बारे में अब हम एक एक करके क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं सभी के बारे में। हम वैसे जनरली जितनी इंपॉर्टेंट टेस्टिंग है मैंने आपको मेन मेन पॉइंट्स यहाँ पे बताए हैं, अब जितनी रह गई है और जो हमने कर ली है उनको भी हम एक बार क्या करेंगे फिर से यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैनुअल टेस्टिंग मैंने आपको बताया, मैनुअल टेस्टिंग क्या होती है कि ये टेस्टर करता है एंड इसमें कोई कोडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती। टेस्टर क्या करेगा, यहाँ पे टेस्ट केसेस को जनरेट करेगा, सॉफ्टवेयर को टेस्ट करेगा और जो उसकी फाइनल रिपोर्ट आएगी वो यहाँ पे वो देगा। ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होती है। कौन करता है, ह्यूमन बीइंग ये करता है and manual testing human being करते हैं, तो इसीलिए इसमें ह्यूमन एरर होने के क्या होते हैं, चांसेस होते हैं। कोडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ये फास्ट एंड एक्यूरेट भी या विजुअल फीडबैक रहता है, लेस एक्सपेंसिव रहेगा। ऑटोमेशन टेस्टिंग कौन करता है, यहाँ पे कुछ development tools, sorry automation tools होते हैं जिनका यहाँ पे टेस्टर यूज करता है और उनमें क्या होती है, स्क्रिप्ट भी होती है, ठीक है। Tester write script on their own and use software और automation tool to test the software. यहाँ पे क्या बेनिफिट हो जाएंगे, रिलायबिलिटी इंप्रूव होती है, हम एक साथ बहुत सारे टेस्ट कर सकते हैं। हम मैनुअल टेस्टिंग में इतने ज्यादा टेस्ट कवर नहीं कर सकते जितने यहाँ पे कवर कर सकते हैं। ह्यूमन इंटरेक्शन यहाँ पे मिनिमाइज हो जाती है। Black box testing मैंने आपको बता ही दिया है कि क्या होती है, कि इसमें हम क्या इनपुट दें और क्या इनपुट आई आउटपुट मिली हमें, वो होती है Black box testing. इसमें सोर्स कोड विजिबल नहीं होता। फिर नेक्स्ट होता है हमारा White Box Testing, इसे डब्ल्यू बी टी भी कह देते हैं। इसमें कैसे वो वर्क कर रहा है, उसकी फंक्शनैलिटी क्या है, कैसे वो काम किया, क्या इनपुट दी तो वो कैसे हमें वो आउटपुट मिली, वो यहाँ पे White Box Testing में देखा जाता है। White Box Testing को ही ओपन बॉक्स टेस्टिंग भी कहते हैं, ग्लास बॉक्स टेस्टिंग कहते हैं, स्ट्रक्चरल टेस्टिंग भी इसे ही कहते हैं क्योंकि स्ट्रक्चर की बात हो रही है।
Clear box testing, transparent box testing. तो ये सभी नाम किसके हैं, White Box Testing के ही रहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हमारी है ग्रे बॉक्स टेस्टिंग, जो क्या रहेगा, दोनों का कॉम्बिनेशन रहेगा, white plus black box testing. फिर आती है types of black box testing. First है आपका फंक्शनल। functional testing को ही कंपोनेंट टेस्टिंग भी कहा जाता है। इसमें क्या चेक किया जाएगा, उसकी फंक्शनल रिक्वायरमेंट और स्पेसिफिकेशन को क्या किया जाता है, टेस्ट किया जाता है कि जो फंक्शनलिटी हमें चाहिए, जो हमारी रिक्वायरमेंट थी वो यहाँ पे ये फुलफिल हो भी रही है नहीं, या इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है या कोई बग है, यहाँ पे कोई एरर आ रहा है, तो वो यहाँ पे चेक होता है। non functionaltesting, उसकी जो नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट होती है वो यहाँ पे टेस्ट की जाती है, मतलब कि उसका बिहेवियर क्या है किसी भी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, और जो functional testing में टेस्ट नहीं हुए वो यहाँ पे कवर हो जाएंगे। Types of functional testing, first होता है unit testing. इंडिविजुअल कंपोनेंट्स को यहाँ पे क्या किया जाता है, टेस्ट किया जाता है। unit testing कौन करता है, एग्जाम में पूछ लेता है, डेवलपर करते हैं। unit testing कौन करते हैं, डेवलपर करते हैं, ठीक है। इंडिविजुअली हर मॉड्यूल को यहाँ पे टेस्ट किया जाएगा। unit testing white box और Black box दोनों भी इंक्लूड होती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि unit testing केवल Black box का एग्जाम्पल है, White box का भी एक टाइप रहेगा। तो unit testing दोनों का ही टाइप है। integration testing में क्या होता है, हम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल्स या कंपोनेंट्स को क्या कर देते हैं, कंबाइन करते हैं एंड then उनको वहां पे टेस्ट करते हैं कि वो अब ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। टाइप्स ऑफ integration testing में क्या था, तो देखो यहाँ पे एक होती है top down testing. Top down में हाईएस्ट मॉड्यूल से हम स्टार्ट करते हैं एंड then lower module को डिफ्रेंशिएट करेंगे। बॉटम अप में क्या करेंगे, लोएस्ट लेवल मॉड्यूल से स्टार्ट करेंगे and then integrate them with the higher level modules. एक बिग बैंग टेस्टिंग भी आता है, ये क्या होता है, इसमें हम सभी मॉड्यूल्स को एक साथ कंबाइन कर देते हैं। फिर नेक्स्ट है इंक्रीमेंटल टेस्टिंग। इंक्रीमेंटल टेस्टिंग क्या है, यहाँ पे देखो, it integrates the module in small group, testing each group as it is added. System testing, system testing को एंड टू एंड टेस्टिंग भी कहते हैं। एंड यहाँ पे सिस्टम टेस्टिंग में क्या होता है, जो हमारा कंप्लीट सॉफ्टवेयर है जिसको हमने इंटीग्रेट कर दिया है, क्योंकि ये integration testing के बाद होती है, तो उसकी जो ओवरऑल फंक्शनैलिटी है, ओवरऑल उसकी जो परफॉर्मेंस है, वो यहाँ पे क्या की जाती है, टेस्ट की जाती है। अब अगर ये टेस्ट यहाँ पे सक्सेसफुल होता है तो इसका मतलब हम उसे यूजर को क्या कर सकते हैं, उसे डिलीवर कर सकते हैं। integration testing के ये बाद होती है, लेकिन एक्सेप्टेंस टेस्टिंग से ये पहले होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा क्या है, Performance testing, non functional testing के यहाँ पे टाइप्स है। परफॉर्मेंस टेस्टिंग में उसकी क्या की जाएगी, परफॉर्मेंस चेक की जाएगी कि वो उसको एक्स्ट्रा वर्कलोड वो हैंडल कर सकती है या नहीं कर सकती, उसकी स्टेबिलिटी के बारे में, उसकी रिएक्टिविटी के बारे में हम यहाँ कर, करेंगे, चेक करेंगे। फर्स्ट इसके टाइप रहेगी लोड टेस्टिंग। जैसा मैंने बताया कि उसको एक्स्ट्रा लोड वहां पे दिया जाएगा एंड then उसकी परफॉर्मेंस को चेक किया जाएगा। नेक्स्ट क्या है, स्ट्रेस टेस्टिंग। स्ट्रेस टेस्टिंग में क्या होता है, तो यहाँ पे देखो, it is use to analyse the user friendliness and robustness of this software beyond the common functional limits. मतलब जो उसकी लिमिट है उसके बाद में उसकी लिमिट अगर क्रॉस हो जाए देन उसको बिहेवियर को या उस क्या किया जाएगा, टेस्ट किया जाता है। स्केलेबिलिटी टेस्टिंग, स्केलेबिलिटी टेस्टिंग में क्या है, the applications performance by enhancing और reducing the load in particular balance is known as scalability testing. Stability testing ये जनरली परफॉर्मेंस टेस्टिंग में एक तरह से उसका परफॉर्मेंस ही चेक हो रहा है, ठीक है। Where we evaluate the applications performance by applying the load for a precise time. यहाँ पे टाइम दिया गया है स्टेबिलिटी के अंदर। सेकंड है यूजेबिलिटी टेस्टिंग। यूजेबिलिटी टेस्टिंग का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे मान लो एक प्रोडक्ट, यहाँ पे जैसे एग्जांपल मेंशन है कि एक प्रोडक्ट डिजाइन किया and when it becomes completely ready, तो हमें क्या चाहिए, एक कस्टमर चाहिए जो चेक करे कि हमारा सॉफ्टवेयर, हमारा प्रोडक्ट ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। तो यूजेबिलिटी टेस्टिंग में क्या होता है, किसी ना किसी कस्टमर को हम वहाँ पे एक तरह से सर्च करेंगे एंड देन किसी कस्टमर को क्या करेंगे, हमारा प्रोडक्ट उसे देंगे एंड देन ऑब्जर्व करेंगे कि कैसा वो वर्क कर रहा है। ये भी किसका पार्ट है, एसडीएलसी का ये एक पार्ट रहेगा। कंपेटेबिलिटी टेस्टिंग, कंपेटेबिलिटी टेस्टिंग का मतलब क्या हुआ कि एक तो ये non functional testing का एग्जाम्पल है, दूसरा ये कि कंपेटेबिलिटी का मतलब है कि वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे काम करने के लिए ठीक है या नहीं, कंपेटेबल है या नहीं। तो ये होती है कंपेटेबिलिटी टेस्टिंग। कुछ और टेस्टिंग्स हैं जैसे रेग्रेशन टेस्टिंग है जो हमारे सिलेबस में मेंशन भी है। तो रेग्रेशन टेस्टिंग क्या होती है, रिग्रेशन टेस्टिंग का मतलब होता है कि मान लो आपने अपने सॉफ्टवेयर में कोई मॉडिफिकेशन किया है, उस मॉडिफिकेशन के बाद आपका सॉफ्टवेयर ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, वो टेस्ट करना रिग्रेशन टेस्टिंग कहलाता है। नेक्स्ट हमारा रहता है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होती है सिस्टम टेस्टिंग के बाद एंड यहाँ पे क्या चेक किया जाएगा, पहली बात तो ये नोट डाउन करना कि एक्सेप्टेंस टेस्टिंग कौन करता है, ये कस्टमर करता है एंड कब चेक करेगा, जब उसको प्रोडक्ट डिलीवर हो जाता है तो वो चेक करता है कि भाई जो उसके अकॉर्डिंग, जो उसने रिक्वायरमेंट दी थी उसके अकॉर्डिंग वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा। एक्सेप्टेंस वहां पे वो क्या कर रहा है, चेक कर रहा है।
फर्स्ट इसके टाइप रहेगी UAT, user acceptance testing. User acceptance testing यहाँ पे यूज होती है to determine whether the product is working for user correctly. User के लिए करेक्टली वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, इसे एंड यूजर टेस्टिंग भी कहा जाता है। ये क्लाइंट साइड पे होती है, on the client side, on the developers side. Alpha testing, alpha testing यहाँ पे देखो, Alpha testing कौन करता है? Alpha testing करते हैं कुछ स्पेशलाइज्ड टेस्टर होते हैं, जो जिन्होंने काम किया है उनके अलावा यहाँ पे कुछ स्पेशलाइज्ड टेस्टर होते हैं जो उसके ऊपर, अ, का, मतलब उसको क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे। Alpha testing is used to determine the product in the development testing environment, उसी एनवायरनमेंट में, testing environment by a specialised tester team usually called alpha testers. अब यहाँ पे इसके लिए एक टर्म भी यूज होती है, कंडक्टेड बाय द डेवलपमेंट और क्यूए टीम, ठीक है। Beta testing से पहले Alpha testing होती है। Alpha testing कंबाइन करती है white box and black box testing techniques को। नेक्स्ट है Beta testing. Beta testing कौन करता है? रियल एंड यूजर कौन करते हैं Beta testing, एंड इसे ही क्या कहते हैं, बीटा टेस्टर कहते हैं। Beta testing में क्या है, software is made available to a selected group of users who are willing to test the product and provide feedback to the developer. Alpha testing में जो, अ, स्पेशलाइज्ड एक्सपर्ट्स थे, ठीक है, Alpha testing में स्पेशलाइज्ड एक्सपर्ट थे जो टेस्ट कर रहे थे उसी टेस्टिंग इन्वायरमेंट में, टेस्टिंग एनवायरनमेंट वही था, लेकिन Beta testing में यहाँ पे कुछ और यूजर्स को सिलेक्ट किया गया। अब यहाँ पे एक्सपर्ट नहीं है, यहाँ पे कुछ यूजर्स को सिलेक्ट किया गया है एंड वो कहाँ पे काम करेंगे, इन देयर एनवायरनमेंट, खुद के एनवायरनमेंट में, ना कि टेस्टिंग एनवायरनमेंट में। मतलब कि अब वो जहाँ पे यूज करना चाहते हैं वहां पे वो यूज कर सकते हैं, वो है बीटा टेस्टर। Alpha टेस्टर मतलब क्या हुआ कि जहाँ पे वो टेस्टिंग एनवायरनमेंट है ना, जहाँ पे भी वो टेस्टिंग कर रहे हैं वहीं पे वो टेस्ट करेंगे, लेकिन जो, जो ओरिजिनल टेस्टर है उनसे अलग कोई और एक्सपर्ट बुलाए जाएंगे, वो टेस्टिंग करेंगे, वो होते हैं Alpha टेस्टर। Beta टेस्टर यहाँ पे यूजर्स होते हैं जो अपने, आ, मतलब कि अपने अकॉर्डिंग कहीं पे भी टेस्ट कर सकते हैं, कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, वो होते हैं बीटा टेस्टर। हो गया, ये क्या थी हमारी टेस्टिंग थी। अब इतना ही है टेस्टिंग के बारे में। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, टेस्टिंग क्या होती है, bug, error, fault, failure, defect के बारे में माइनर सा डिफरेंस है वो हमने यहाँ पे चेक किया, एंड जितने भी टेस्टिंग के टाइप्स है वो हमने यहाँ पे देखे, white box, black box, grey box, functional, non functional, then functional के टाइप्स, नॉन फंक्शनल के टाइप्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टेस्टिंग हमारे सिलेबस में गिवन है। आप HPSC या फिर HTET या UKPSC इन तीनों में से या किसी और एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो और तो टेस्टिंग अगर गिवन है तो यही टेस्टिंग आपको वहां पे सिलेबस में मिलेगी। ओके, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। क्लास अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना एंड लाइक भी जरूर करना और कमेंट करके भी बता सकते हो आपको क्लास कैसी लगी। नेक्स्ट क्लास में हम HTET का जो हमारा बैच रहेगा, HTET के बैच के लिए हम पाइथन स्टार्ट करेंगे, क्योंकि उसमें जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, पाइथन है HTET के लिए। एंड जो हमने HPSC और UKPSC के लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग स्टार्ट की हुई है, उसमें हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा वी मॉडल, उसको हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो ये दोनों क्लासेस आपको कल मिलेंगी। आज के लिए इतना ही। Okay, thank you.